क्या आपने कभी ऐसा फेस किया है कि 11 kV feeder panel पर लगा एमीटर X ampere load दिखाता है, पर Relay में जब आप करंट चेक करते हैं तो फीडर पे लोड डबल आता है या फिर उसका आधा आता है? अगर हाँ, तो ये वीडियो आपके बहुत काम आने वाली है। अब एमीटर की वैल्यू अगर सही है और Relay में दिखने वाला लोड गलत, तो ऐसा किस सेटिंग के गलत हो जाने की वजह से होता है? दोस्तों, पावर डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क के प्रोटेक्शन सिस्टम के तीनों मेजर पिलर्स आपके सामने इस वक्त स्क्रीन पर हैं, सीटी, Relay और सर्किट ब्रेकर्स। इस खुराफाती क्वेश्चन का आंसर समझने से पहले हमें इन तीनों का बेसिक फंक्शन समझना पड़ेगा। सीटी यानी करंट ट्रांसफार्मर्स का काम है प्राइमरी में फ्लो होने वाले हैवी करंट्स के करस्पॉन्डिंग सेकेंडरी वाइंडिंग्स में लो वैल्यू करंट्स को इंड्यूस करना। यानी अगर इस सीटी का रेशियो 300/5 है तो प्राइमरी में 300 एम्पियर करंट फ्लो होने पर सेकेंडरी में 5 एम्पियर करंट इंड्यूस होगा। अब अगर प्राइमरी में करंट 60 एम्पियर रह जाता है तो करस्पॉन्डिंगली सेकेंडरी करंट 1 एम्पियर हो जाएगा। सीटी का बस इतना ही काम होता है, यानी हाई करंट्स के corresponding low value currents provide कराना, ताकि cost friendly protection and metering equipment बनाए जा सके और यूजर की सेफ्टी इंश्योर की जा सके। अब दोस्तों, सीटीज के इस लो वैल्यू सेकेंडरी करंट को रिलेज में भेज दिया जाता है। पूरे प्रोटेक्शन सिस्टम का असली मास्टरमाइंड यही होती है। ये करंट को वॉचमैन की तरह वॉच भी करती रहती है और ज़रूरत पड़ने पर ब्रेकर्स को कमांडर की तरह कमांड्स भी देती है। नॉर्मल कंडीशन में ये हमको लोड की वैल्यूज डिस्प्ले करती रहती है, पर पहली बार इसको सब कुछ बताना पड़ता है, यानी Relay सेटिंग करनी पड़ती है। दोस्तों, घर में जब आपको अपना पंखा ऑन ऑफ करना होता है तो आप स्विच ऑपरेट करते हैं। हाई वोल्टेज सिस्टम में ये काम ब्रेकर्स के द्वारा किया जाता है क्योंकि हाई करंट्स को इंटरप्ट करना होता है। अब इन तीनों के रिलेशनशिप को समझें तो आउटगोइंग सर्किट में फ्लो होने वाले करंट के corresponding CTs small value currents induce करके Relay को भेजती है। Relay इस करंट को अपने अंदर फीड सेटिंग से कंपेयर करती रहती है और जैसे ही इसको ये करंट सेट वैल्यू से ज्यादा मिलती है, ये ब्रेकर को ट्रिप कमांड भेज देती है। ब्रेकर ट्रिप हो जाता है, जिससे आउटगोइंग सर्किट में HV supply cut off हो जाती है। मान लीजिए ये सीटीज 300/150/55 रेशियो की हैं और सीटी के कनेक्शन 300/5 रेशियो पर किए गए हैं। अब आउटगोइंग सर्किट पर अगर 180 एम्पियर लोड चलेगा तो सीटी Relay में 3 एम्पियर करंट भेजेगी। अब Relay में सेटिंग करते वक्त उसको ये बताना होता है कि सीटी प्राइमरी कितने पर कनेक्टेड है। करेक्ट एंट्री करे तो ये होगी 300/5, यानी Relay को हम बोल रहे हैं कि आपके टर्मिनल पर 5 एम्पियर करंट आए तो आप 300 एम्पियर समझिए। अब चूंकि Relay के टर्मिनल पर 3 एम्पियर करंट आ रहा है तो Relay प्राइमरी करंट को कुछ इस तरह कैलकुलेट करके 180 एम्पियर दिखाएगी।
अब अगर Relay में किसी वजह से ये सेटिंग गलत डल जाए, मतलब सीटी कनेक्टेड है 300/5 पर Relay में एंट्री हो गई 150/5, तो क्या होगा? Relay के टर्मिनल पर तो अभी भी 3 एम्पियर ही आएगा, पर चूंकि अब हमने Relay को बोला है कि आपको 5 एम्पियर को 150 एम्पियर समझना है, तो अब Relay 3 एम्पियर को कैलकुलेट करेगी 90 एम्पियर, यानी एक्चुअल लोड तो 180 एम्पियर चल रहा है, पर Relay आपको डिस्प्ले में 90 एम्पियर दिखाएगी। है ना इंटरेस्टिंग? चलिए एक दूसरा केस भी लेते हैं। सीटी को अगर 150/5 पर कनेक्ट किया गया है और फीडर पर लोड 120 एम्पियर चल रहा है, तो सीटी 4 एम्पियर करंट Relay में भेजेगी। अब Relay में सही एंट्री की जाए यानी 150/5, तो Relay कैलकुलेशन करके आपको सही लोड ही बताएगी यानी 120 एम्पियर्स। पर अगर Relay में गलत एंट्री कर दी जाए यानी कि 300/5, तो क्या होगा? Relay को बोला है 5 एम्पियर आए मतलब 300 एम्पियर्स, तो 4 एम्पियर को वो कैलकुलेट करेगी 240 एम्पियर और आपको यही दिखाएगी। तो इसलिए दोस्तों Relay में फॉल्ट सेटिंग्स के साथ साथ सीटी प्राइमरी सेटिंग भी बहुत ध्यान से डालनी चाहिए। अब एक इंटरेस्टिंग बात यह है कि क्या Relay में सीटी प्राइमरी सेटिंग गलत एंटर हो जाने पर Relay गलत ट्रिपिंग भी करने लग जाएगी या फिर कोई फर्क नहीं पड़ेगा? दोस्तों कमेंट बॉक्स में इसका जवाब ज़रूर लिखिएगा। अगर आप कैलकुलेट नहीं कर पाए तो मैं अगले वीडियो में ज़रूर बताऊंगा।
दोस्तों उम्मीद करता हूं कि ये एक्सप्लेनेशन आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। ट्रांसफार्मर में एम्पियर से केवीए कैसे कैलकुलेट करते हैं या फिर मैग्नेटिक बैलेंस टेस्ट क्यों करते हैं, अगर आप जानना चाहते हैं तो ये वीडियोस देख सकते हैं। जल्दी फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए good bye and take care.